Hello everyone, welcome to JEE Jeet series. कैसे हैं आप सब? व्हाट्सअप, क्या हालचाल? I hope कि सब अच्छे होंगे। मैं हूं Deepak from LearnoHub, a free learning platform जहां पे आप पढ़ सकते हैं maths, chemistry, physics, biology absolutely for free only at LearnoHub.com। तो JEE Pejeet series में आज का हमारा चैप्टर होने वाला है Sequence and Series, जिसका ये पहला लेक्चर होने वाला है। मैं अगर वेटेज की बात करूं तो मेंस में एंड एडवांस में यहाँ से दो दो क्वेश्चंस, जी हाँ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस दो दो हर बार पूछे जाते हैं। आप पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर आप चेक कर सकते हो, हर साल यहाँ क्वेश्चंस बनते हैं इस चैप्टर से। एक और बेनिफिशियल इस चैप्टर का ये है, बेनिफिट ये है कि परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस हो, या फिर बाइनोमियल का चैप्टर हो, या फिर इंटीग्रेशन में लिमिट ऑफ सम का टॉपिक हो, ये चैप्टर, जी हाँ, ये Topics वहाँ पे यूज़ होते हैं। तो ये चैप्टर को बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक है। कौन से आज के Topics हमारे होने वाले हैं, चलिए देखते हैं बिना किसी देरी के और स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर। तो आज के चैप्टर Sequence and Series के मेन Topics होने वाले हैं basics of Sequence and Series. भाई क्या है Sequence और Series, ये समझना है। और आज का स्टार टॉपिक होने वाला है Arithmetic Progression, जो एक्चुअली में आप टेंथ स्टैंडर्ड में पूरा चैप्टर पढ़ चुके हो, लेकिन क्या हम सेम टू सेम रिपीट करेंगे? नहीं, कुछ और एक्स्ट्रा, कुछ प्रॉपर्टीज, ठीक है, सम ऑफ एन टर्म्स, ये सारी चीज़ें हम करेंगे। JEE Mains एडवांस लेवल के क्वेश्चंस भी हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं भाई Sequence है क्या, ठीक है। यहाँ पे a succession of numbers arranged in definite order. भाई मतलब क्या है समझ नहीं आया, एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पे देखिए वन थ्री फाइव सेवन, ये कुछ ऑर्डर में है, कुछ अरेंजमेंट है नंबर्स की, ठीक है, या फिर कुछ डेफिनेट रूल लग रहा है, कोई लॉ लग रहा है। भाई आप बोलोगे कैसे? ये देखो क्या है वन थ्री फाइव सेवन, ये तो ऑड नंबर्स हैं, ठीक है। तो ये क्या बोल सकते हैं हम, one three five seven is a Sequence. कैसे हैं ये? ऑड नंबर्स का सेट, जी हाँ, ऐसे बोल सकते हैं हम। तो ये एक Sequence हो गई, हाँ ऐसे भी बोल सकते हो। या फिर आप देखिए वन में मैं अगर टू ऐड करूं, थ्री में मैं अगर टू ऐड करूं, फाइव में टू ऐड करें तो one three five seven nine eleven, तो यहाँ पे कुछ एक पैटर्न भी बन रही है। तो Sequence का मतलब ये है कि नंबर्स कुछ अच्छी तरह से अरेंज किए गए होंगे जिससे आपको एक अच्छी सी पैटर्न दिखेगी। और कभी-कभी वो पैटर्न इतनी अच्छी होती है कि फॉर्मूला बना के भी दे देती है। जैसे कि ऑड नंबर्स की हम बात करें तो हम लिख सकते हैं टू एन प्लस वन। जी हाँ, ये एक फॉर्मूला दे रही है मुझे टर्म की। जैसे कि अगर मैं जीरो पुट कर रहा हूं तो हमें वन मिलेगा जो कि ऑड नंबर है। वन पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो ऐसी फॉर्मूलाज भी बनती है, तो इसे कहते हैं Sequence. कुछ और एग्जाम्पल से समझते हैं। सिक्स एटीन फिफ्टी फोर, भाई ये कैसे Sequence है?
सिक्स थ्री ज़ा एटीन, थ्री ज़ा फिफ्टी फोर। तो यहाँ पे भी एक ऑर्डर, डेफिनेट ऑर्डर, या मैं बोल सकता हूँ अरेंजमेंट है एक अकॉर्डिंग, लॉ के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं सिक्स एन, जी हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। यानी अगर मैं एन की वैल्यू, एन की वैल्यू मैं वन से स्टार्ट करूँ, one two three and so on up to N terms. देखिए तो ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स हैं Sequence के। एक और एग्जाम्पल समझते हैं, वन फोर नाइन सिक्सटीन। अब बोलेंगे यहाँ तो कुछ ऐसे एग्जैक्ट रूल नहीं बन रहा है, मैंने तो कुछ ऐड किया, वन प्लस थ्री फोर आ रहा है, फोर प्लस थ्री नहीं हो रहा, मतलब यहाँ पे कुछ चेंजेस है। क्या चेंजेस है देखिए, यहाँ पे एक पैटर्न बन रही है एन स्क्वायर टाइप की। हाँ भाई बिल्कुल, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर। तो ऐसे ही प्रॉपर एक रूल लग रहा है, जब ऐसी कुछ फॉर्मूलाज बन रही है तो हम उसे Sequence कह सकते हैं। ठीक है, अब आप बोलेंगे फॉर्मूलाज नहीं बन रही है तो वो Sequence नहीं है, भाई बिल्कुल है। जैसे कि मैं बात करूं इस सेट की, टू थ्री फाइव सेवन और इलेवन थर्टीन एंड सो ऑन, तो क्या ये एक Sequence है? जी हाँ बिल्कुल है। आप तो बोलेंगे इसमें कोई रूल नहीं लग रहा है, इसमें ना ऐड हो रहा है ना कुछ ऐसे प्रॉपर रूल नहीं लग रहा है, लेकिन ये क्या है? जी हाँ, सेट ऑफ प्राइम नंबर्स। तो यहाँ पे एक वर्बल रूल लग रहा है, ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको एक फॉर्मूला बने टर्म्स बनाने के लिए। ठीक है, तो ऐसे वर्बली भी बोल सकते हैं, set of prime numbers is also a Sequence. ठीक है, इस तरह से अगर हम बात करें तो A one, A two, A three, A four up to N terms तक मैं लेके जाऊं और इस तरह से मैं लिखूं तो इसे भी एक Sequence हम कह सकते हैं। एनथ टर्म जो होती है, एनथ टर्म जो होती है उसे डिनोट करते हैं हम capital T N, small T N या फिर ए एन से। तो किसी भी Sequence के मैं बोलूं फिफ्थ टर्म क्या होगी तो आप बोल सकते हैं ए फाइव हो सकती है। अब Sequence की खास बात यह है कि वो फाइनाइट भी हो सकती है, इनफाइनाइट भी हो सकती है। तो दो चीजें याद रखिए, Sequence फाइनाइट भी हो सकती है एंड इनफाइनाइट भी हो सकती है। बात क्लियर होनी चाहिए। कैसे देखिए, यहां पे मैंने लिखा है डॉट डॉट डॉट, मतलब क्या हो रहा है, Sequence कहां तक जा रही है, कौन से टर्म तक जा रही है नहीं पता है। तो ये एक इनफाइनाइट Series का एग्जाम्पल है। ठीक है, यहां पे हम लिख लेते हैं कैपिटल आई। ठीक है, तो ये हो गया एक इनफाइनाइट Series का एग्जाम्पल। यहां पे अप टू एन टर्म्स, तो इसको मैं लिख सकता हूं ये एक फाइनाइट Series का एग्जाम्पल है। ठीक है, मतलब अगर हम बोल रहे हैं टेन टर्म्स फिफ्टीन काउंटेबल, तो ऐसे भी Sequence Series बन सकती है। ठीक है, Sequence बन सकती है, Series अभी समझेंगे क्या होता है। तो ये बात क्लियर होनी चाहिए। तो Sequence समझ में आ गया, कुछ डेफिनेट रूल ऑर्डर लग रहा है, फॉर्मूलाज बन रही हैं, तो वो एक Sequence है। जरूरी नहीं है कि फॉर्मूला बने ही, ऐसे भी एक आपको Sequence मिल सकती है। ठीक है, अब Series क्या है?
Series का मतलब ये, अगर मैं Sequence जो हमने पढ़ा है उसकी टर्म्स को हम ऐड कर दें। Sequence देखिए ये 1 4 7 10 क्या किया है, ये भी एक Sequence है। 1 में से 4 पे गए, 4 पे से 7, यानी हर बार हम क्या कर रहे हैं, एक रूल 3 ऐड करते जा रहे हैं। तो ऐसे में ये एक Sequence है। अगर हम इन सारी जो Sequence की टर्म्स को ऐड कर दे, जोड़ दे, तो वो हमें एक Series बना के देती है। यानी कि अगर आपके पास A one comma A two A three and so on, मान लीजिए ए एन तक टर्म्स हैं, हाँ भाई मान लेते हैं, ठीक है, ये एक क्या है, Sequence बना के दे रही है आपको, ठीक है, ये क्या है, एक Sequence है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूं summation r from 1 to n A R is equal to, ये क्या बन गई, एक Series बन गई, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि क्या ये सारी जो टर्म्स है वो ऐड ही होंगी, सब्ट्रैक्ट नहीं होंगी, ऐड ही होंगी। लेकिन समझना, अगर आपकी Series Sequence जो है, एक एग्जांपल लेते हैं दूसरा, इस तरह से 4 1 क्या है, कितना कम है यहाँ पे, 3 कम है, तो यहाँ पे माइनस टू माइनस फाइव, ये क्या है, ये भी एक Sequence है। तो इन सारी टर्म्स को अगर मैं ऐड करके लिख लूं, यानी कि 4 प्लस में 1 प्लस में माइनस टू, यानी कि माइनस टू ही आएगा, माइनस फाइव, ये क्या दे रही है आपको, ये एक Series दे रही है। तो कोई भी Sequence हो, कोई भी Sequence हो, आप उसको ऐड करके लिख दोगे तो वो एक क्या दे देगी आपको, Series दे देगी। तो Sequence and Series आपको I think अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो Sequence और Series तो समझ लिया, अब क्या समझना है, अब समझना है Progression. भाई क्या है ये Progression? अब समझो आपके पास कोई Sequence है, यही तो बोला है, if the terms of the sequence can be described by explicit formula. भाई मतलब क्या है, अगर आपके पास कोई Sequence है, आप उसकी एक अच्छी सी फॉर्मूला बना सकते हो, जो हमने पहले ही डिस्कस किया, फॉर्मूला बन भी सकती है, नहीं भी बन सकती है, ठीक है। जैसे प्राइम नंबर्स की बात की, वो एक Sequence है, ठीक है। अगर यहाँ पे इस तरह से आपके पास एन टर्म्स है जो एक Sequence है, देखिए कैसे, अगर मैं इसकी फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो क्या मैं इस तरह से लिख सकता हूँ फाइव एन प्लस फोर? जी हाँ लिख सकते हैं। क्यों भाई? ऐसे देखो यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे 1 पुट करूँ, 1 से स्टार्ट करते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस फोर नाइन हो गया। सिमिलरली 2 पुट करें 14 आएगा, 3 पुट करें 19 आएगा। तो एक फॉर्मूला बन रही है, ठीक है, एक एक्सप्लिसिट फॉर्मूला बन रही है। दूसरी बात, यहाँ पे भी अगर आप देखें तो क्या बन रहा है, देखिए 1 1 बाई थ्री वन बाई नाइन, तो ये तो वन बाई थ्री की पावर एन है, जहाँ पे n starts from 0 1 2 and so on. देखिए क्या हो रहा है, 0 पुट करेंगे तो 1 आएगा, 1 पुट करेंगे तो वन बाई थ्री, टू पुट करें तो वन बाई नाइन। तो ऐसे ही ये भी एक अच्छी सी फॉर्मूला हमें दे रही है। तो ऐसी टाइप की Sequence को क्या कहते हैं, Progression कहते हैं। भाई कौन से टाइप का Progression? Progression के भी अलग-अलग टाइप है।
इस तरह के तीन टाइप है हमारे पास, ठीक है। Sequence Series चैप्टर में Arithmetic Progression जो ऑलरेडी आप टेंथ में पढ़ चुके हैं, नया क्या है? नया है आपके लिए ज्योमेट्रिक Progression जिसे जीपी भी कहते हैं, एंड हार्मोनिक Progression एचपी, ठीक है, एचपी लैपटॉप वाला नहीं, हार्मोनिक Progression वाला एचपी, ठीक है। एक और पार्ट है, ठीक है, एक और टाइप है Progression का जिसे कहते हैं Arithmetic Geometric Progression, यानी कॉम्बो है, ठीक है, AP और जीपी का ये एक कॉम्बो बनता है, वो भी हम चैप्टर में जरूर पढ़ेंगे। लेकिन मेन एकदम डिफरेंट पार्ट की बात करें, एकदम डिफरेंट जो है वो Arithmetic Geometric and Harmonic Progression है। तो सबसे पहले बढ़ते हैं हम हमारे Arithmetic Progression की तरफ। तो क्या है Arithmetic Progression? भाई टेंथ में सीख चुके हैं, नहीं याद है तो फिर से समझ लेते हैं। समझना ये है कि अगर कोई Sequence है A one, A two, A three, A N, बहुत सारी टर्म्स है आपके पास, तो वो Sequence को हम AP कह देंगे। भाई ऐसे ही थोड़ी AP कह देंगे, कुछ रूल है। क्या रूल है? अगर आप कोई टर्म ले रहे हो, ठीक है, कोई भी एनी टर्म, और उसकी प्रीवियस टर्म को माइनस कर देते हो, डिफरेंस ले लेते हो कोई भी टर्म और पिछले टर्म का डिफरेंस, यानी कि दो कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस कैसा होना चाहिए? हमेशा सेम। समझ में नहीं आया? देखिए ए टू ले रहा हूं तो उसकी प्रीवियस टर्म क्या है? ए वन, ठीक है। ए थ्री ले रहा हूं तो उसके पहले क्या है? ए टू। इसी तरह से ए फोर ले रहा हूं तो उससे पहले क्या है? ए थ्री है। तो दो कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस हमेशा कैसा होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो इसी तरह से अगर हम मान ले ए हंड्रेड है, ए क्या है हंड्रेड में से अगर ए नाइन्टी नाइन हम माइनस कर दे तो सब कुछ आ जाएगा सेम, उसे कहते हैं कोई भी, ठीक है, कोई भी कांस्टेंट नंबर आ रहा है आपका डी, क्या आ रहा है? एक कांस्टेंट मिलेगा, यानी एक हमेशा सेम आपको आंसर मिलना चाहिए, तभी वो AP कहलाएगा। कहला गया AP। लेकिन इसको जनरल टर्म में कैसे लिखे? जनरली हम ऐसे लिख सकते हैं, अगर मेरी एनथ टर्म है भाई, कोई भी टर्म है, टेंथ, फिफ्थ, हंड्रेड, कोई भी, करना क्या है उसमें से प्रीवियस टर्म यानी कि ए एन माइनस वन, हाँ भाई बात तो सही है, ए फिफ्थ है तो माइनस ए फोर कर लो, तो वो हमेशा सेम आएगा। सेम क्या आएगा भाई? डी आएगा। अब डी को हम कहते हैं कॉमन डिफरेंस या फिर कांस्टेंट डिफरेंस, ठीक है। इस तरह से याद रखना है आपको कॉमन डिफरेंस, क्योंकि हमेशा सेम आना चाहिए तभी उसे AP कहा जाता है। लेकिन एग्जाम्पल्स कौन से? एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करूं, ठीक है, समझते हैं। अगर फर्स्ट एग्जाम्पल टू फोर सिक्स एट इस तरह से मैं लूं एंड बहुत सारी टर्म्स, तो क्या एक AP है? चेक करते हैं। Four minus two two, six minus four two, eight minus six is two, तो हर बार जो आपको डिफरेंस मिल रहा है दैट इज सेम, और वो क्या है? टू है। तो ये एक कॉमन डिफरेंस बोल लो या कांस्टेंट डिफरेंस बोल लो, तो ये एक AP है। अगर सेम नहीं होता तो AP नहीं होता। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं फाइव वन, और समझना Minus three, minus seven and so on. क्या ये एक AP है? आप बोलोगे नहीं, ये तो कम वैल्यूज हो रही, कुछ कोई फर्क नहीं पड़ता, बस डिफरेंस जो है वो सेम होना चाहिए। कैसे देखिए, one minus five minus four minus three minus one minus four minus seven minus three minus minus three, हर बार जो डिफरेंस है दैट इज माइनस फोर। तो ये एक AP क्रिएट कर रहा है, ठीक है। हमेशा जो टर्म है उसमें से पिछले वाली टर्म माइनस करनी है तो आपको एक कांस्टेंट मिलेगा, देन इट्स AP. तो ये बोथ, ये पूरी की पूरी टर्म्स, डी नहीं, ये क्या है, AP के एग्जाम्पल्स हैं। अब देखो एक अच्छी चीज यहाँ पे दिख रही है, क्या चीज दिख रही है देखिए, अगर मैं 2 से 4 पे जा रहा हूं, 4 से 6 में जा रहा हूं, तो हर बार देखिए ये अगर मेरी ए फर्स्ट टर्म ए है, ठीक है, फर्स्ट टर्म ए को क्या कहते हैं, फर्स्ट टर्म। तो ए अगर मेरी फर्स्ट टर्म है उसमें मैं अगर कुछ ऐड करूं, भाई क्या ऐड करूं, जो कॉमन डिफरेंस डी को ऐड कर दूं तो मुझे सेकेंड टर्म मिल रही है। तो इसको टी वन यानी फर्स्ट टर्म मान लेते हैं। आप A one, A two, A three ऐसे भी लिख सकते हो, T one, T two, T three भी लिख सकते हो। So T one, T two, second term क्या हो रही है देखिए, ए प्लस में डी कर दूं मैं, ए प्लस में डी कर दूं, हाँ बात तो सही है, ए प्लस टू यानी कि टू प्लस टू फोर आ रहा है। अगेन अगर मैं इसकी बात करूं थर्ड टर्म की, तो थर्ड टर्म ऐसे मिल सकती है क्या, ए प्लस टू डी, हाँ बात तो सही है। ए में अगर आप डी डी दो बार डालोगे यानी two plus two plus two six आपको दे देगा। तो इस तरह से एक और जनरल फॉर्मूला मिलती है हमें, क्या, अगर आपके पास डी कॉमन डिफरेंस है और ए क्या है, फर्स्ट टर्म है, तो आप AP को ऐसे भी लिख सकते हो, A, A plus D, A plus two D and so on. तो this is your first, second and third term. तो यहाँ पे गौर कीजिए, ये क्या है आपके पास, A plus N minus one D, यानी ये nth टर्म है। कैसे देखिए, अगर आपके पास 2 है तो एक बार डी, 3 है तो दो बार डी, तो अगर ये एन है, ठीक है, ये nth टर्म है, तो this is n minus one times D आएगा। So this is a general formula for AP, A और डी के फॉर्म में। बात क्लियर होनी चाहिए। अब एक और चीज, हमने यहाँ पे क्या देखा, d is positive, d is negative, तो आप देख सकते हो डी नेगेटिव है, डी पॉजिटिव है, कॉमन डिफरेंस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। एक और चीज, कॉमन डिफरेंस जीरो भी हो सकता है, मतलब थर्ड एग्जाम्पल अभी भी है हमारे पास, कौन सा example, two comma two comma two and so on. तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस इज जीरो, तो ये भी एक AP है, ठीक है, this is also an AP. तो ये हो गया। एक और चीज है यहाँ पे, A N plus one minus A N, भाई क्या है, कंजिक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस ही तो है। उसमें क्या बोला गया है, वो इंडिपेंडेंट ऑफ एन है। इंडिपेंडेंट ऑफ एन मतलब क्या, अगर आप कंजिक्यूटिव टर्म्स को क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे, तो एक कॉमन डिफरेंस कांस्टेंट नंबर आएगा जिसमें एन नहीं होगा, यानी A N minus A N minus one is equal to D आ रहा है, जो क्या है, इंडिपेंडेंट ऑफ एन है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए। क्या भाई, जनरल फॉर्म को देखिए, A, A plus D, A plus two D and so on. तो nth टर्म के लिए हम क्या लिख सकते हैं, मैंने पहले ही बता दिया, A plus N minus one into D. तो अगर कोई मुझसे पूछे कि कोई AP है उसकी टेंथ टर्म या फिर हंड्रेड टर्म बताओ, तो क्या मैं उसको कैसे फाइंड कर सकता हूँ? इससे फॉर्मूला है एक, जी हाँ, जनरल टर्म की फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one into D. ये भी आप टेंथ में समझ चुके हैं, ठीक है। इसका कोई प्रूफ नहीं है, प्रूफ है यहीं से तो प्रूफ आ रहा है भाई, ठीक है। पहले ही बता दिया A plus N minus one into D. तो कोई भी AP है तो उसकी जनरल टर्म को आप इस तरह से ए एन लिख सकते हैं, जिसकी ये है फॉर्मूला। ये बात क्लियर होनी चाहिए। तो आपके पास क्या होगा, थ्री फाइव सेवन इस तरह की AP, और बोल रहा है हंड्रेड टर्म फाइंड करो, तो यहाँ पे पुट कर दो ए हंड्रेड, फर्स्ट टर्म पता ही है, हंड्रेड पुट करो, कॉमन डिफरेंस। तो ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, जेई और जेई एडवांस में अलग क्वेश्चन आते हैं। ये तो भाई बेस है आपका, ठीक है, बेसिक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से ही सॉल्व होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या है, rth term of an AP from end. मतलब मान लीजिए आपको कोई AP गिवन है, A one, A two, A three, A hundred, और बोला जाए लास्ट से ट्वेंटीथ टर्म फाइंड करो, मतलब twentieth term from end, twentieth term from end बोला जाए, तो आपको क्या करना है, एक फॉर्मूला है n minus R plus one, जहां पे अब देखिए आपकी AP कहां से है, A one, A two and so on, A hundred तक जा रही है, ठीक है, हंड्रेड टर्म्स है। तो आपको बोला जाए ट्वेंटीथ टर्म फ्रॉम एंड, तो कोई सोचेगा हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कर दो यानी एट्टी, यानी एटीथ टर्म जो होगी वो होगी, नहीं गलत हो आप। आपको क्या करना है, यहाँ पे ए एन की फॉर्मूला लगा दो। ए एन की फॉर्मूला मतलब इंस्टेड ऑफ एन आपको पुट कर देना है n minus R plus one put कर देना है। तो आपकी twentieth term of from end is equal to A N minus R plus one, यानी कि ए एन क्या है, हंड्रेड है, आर क्या है, ट्वेंटी है, प्लस वन कर दो, यानी ए एटी वन जो टर्म होगी वो टर्म होगी लास्ट से ट्वेंटी वाली टर्म, ए एटी नहीं होगी, not equal to A eighty, ठीक है। ट्वेंटी माइनस कर मत देना, हंड्रेड में से ट्वेंटी माइनस करना है, प्लस वन करना है। तो ये एक अच्छी फॉर्मूला है, ये भी यूज हो सकती है। दूसरी बात, यहाँ पे ए बी एन सी अगर तीन कंसेक्यूटिव टर्म्स है AP की, तीन कंजिक्यूटिव टर्म्स है AP की, ठीक है। तो two B is equal to A plus C. यहां पे मैंने स्टार किया है, भाई क्यों स्टार किया है? यहां से JEE Mains एडवांस में क्वेश्चंस बनते हैं, बोल दिया जाएगा तीन टर्म्स हैं, AP में है, इसकी वैल्यू फाइंड करो। क्या भाई कौन सी वैल्यू फाइंड करो? इस तरह से फंक्शन दिया होगा कि x की वैल्यू फाइंड कर लो, तो यहां से क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए स्टार किया है, हैशटैग जेई लेवल, ठीक है, जेई है ये, चार टाइम्स ही मत करना, ठीक है, hashtag JEE. Two B is equal to A plus C, भाई क्या है ये, A comma B comma C A P में है, तो मैं ऐसे बोल सकता हूं बी माइनस ए करूं अगर, वो क्या होगा, सी माइनस बी के बराबर होगा। हाँ अभी तो सीखा, उसे ही तो AP कहते हैं। तो माइनस बी यहाँ आ जाएगा तो टू बी हो जाएगा, माइनस से वहां जाएगा तो ए प्लस सी हो जाएगा। तो ये बस एक छोटी सी प्रूफ है। तो ये एक स्टार कर लो और ये two B is equal to A plus C ये स्टार कर लो। इसके ऊपर से क्वेश्चंस कैसे बनते हैं चलिए देखते हैं। एग्जाम्पल स्टार्ट करें उससे पहले एक और चीज़ याद कर लीजिए, जब भी आपके पास AP के लिए General term की बात की गई हो या फिफ्थ टेंथ हंड्रेड कोई भी एमथ टर्म की बात की गई हो, अगर AP नहीं गिवन है या फिर गिवन भी है तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, first and first term and common difference, ये चीज़ आपको फाइंड करनी है, फिर एग्जाम्पल की तरफ आप बढ़ सकते हो, ठीक है। अब एग्जाम्पल्स कैसे आएंगे, एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, 3 5 7 10 एंड सो ऑन, ये AP है, इसकी फिफ्टीथ टर्म फाइंड करो। नहीं, ऐसे क्वेश्चंस टेंथ में आते थे, जेई जेई एडवांस में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। क्या कहता है क्वेश्चंस कि T R be the rth term of an AP, मतलब AP की बात कर दी गई है। अगर मैं आर की वैल्यू 1 2 3 4 पुट करूं, यानी T one T two T three and so on, ये एक क्या है, ये आपको AP दे रही है, AP की बात कर रहे हैं। और बोला है m and n positive integers हैं, जिसकी वजह से T M and T N की वैल्यू आपके पास है और फाइंड करना है टी एम एन। तो टी एम लिख लेते हैं सबसे पहले, टी एम की वैल्यू है वन अपॉन एन। इसका मतलब ये आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे, एमथ टर्म, एमथ टर्म की तो फॉर्मूला पता है, एमथ टर्म बोलो एनथ टर्म बोलो, क्या है a plus N minus one into D, मतलब ये जो भी वैल्यू है वो यहाँ आने वाली है। तो एमथ टर्म के लिए मैं क्या लिख सकता हूं, अगर मेरे पास फर्स्ट टर्म ए और कॉमन डिफरेंस डी है तो आप लिख सकते हो इसके लिए a plus m minus one into D, m minus one into D is equal to one upon N, equation one मान लेते हैं। और क्या गिवन है, गिवन है आपको T N is equal to one upon M, तो इसके लिए भी हम लिख सकते हैं एनथ टर्म है तो a plus N minus one into D is equal to one upon M, equation two. हाँ बात तो सही है। अब आप बोलोगे दोनों के लिए ए और डी सेम, क्योंकि एक ही AP है, एक ही AP में फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस सेम होगा। हमें फाइंड क्या करना है, we want to find T M N. T M N is equal to A plus M N minus one into D. ये तो फॉर्मूला ही है हमारी nth term की, तो बस ये फॉर्मूला लगा दी। लेकिन क्या ये आंसर है? नहीं। अगर मुझे ए और डी की वैल्यू अच्छे से पता चल जाए, मैंने अभी बोला ए और डी फाइंड करना पड़ेगा। कैसे फाइंड करेंगे? आप यहाँ पे लिख सकते हो two minus one, equation two minus one कर दूं मैं तो क्या होगा देखिए, two minus one, A A cancel हो गया, एन माइनस वन माइनस में एम माइनस वन और दोनों में से कॉमन आ गया डी। क्या कॉमन आ गया? डी कॉमन आ गया और वन अपॉन एम माइनस में वन अपॉन एन। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या मिलेगा, n minus m minus one minus minus plus one cancel हो गया, डी बच गया, यहाँ पे एन माइनस एम अपॉन में एन इंटू एम हो गया। ठीक है, तो आपको मिला क्या, अल्टीमेटली आपको n minus m n minus m cancel होके d is equal to one upon m n मिल गया। डी की वैल्यू मिल चुकी है अब आपको, तो डी की वैल्यू मिल गई। अगर मैं इसे इक्वेशन वन में पुट कर दूं तो आपको क्या मिलेगा, ए की वैल्यू मिल जाएगी। तो पुट कर देंगे तो ए की वैल्यू भी वन अपॉन एम एन ही मिल जाएगी। बात क्लियर होनी चाहिए क्रिस्टल। तो बस यहाँ पे पुट कर दो, ए की वैल्यू है one upon m n plus में एम एन माइनस वन और डी की वैल्यू है वन अपॉन एम एन। तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे देखिए तो one upon m n minus में one upon m n cancel हो जाएगा और m n upon m n is one, तो टी एम एन क्या आ गया, वन आ गया। तो इस तरह से एग्जाम में, जेई में, मेंस, एडवांस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर टू है यहाँ पे JEE Mains 2014 का क्वेश्चन है। यहाँ पे स्टार का मतलब क्या है? स्टार का मतलब ये है, मैंने कुछ फॉर्मूला बताई थी, एक रिजल्ट बताया था, क्या, two B is equal to A plus C. यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये भी बोला था, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। कैसे देखिए, log two base ten, log two की power x minus one base ten और कुछ गिवन है, यानी तीन टर्म्स गिवन है आर इन AP. तो तीन टर्म्स जब AP में गिवन होती है ए बी सी, तो two B is equal to A plus C हम कर लेते हैं स्टार। यही क्वेश्चन 2014 में पूछा गया, ऐसे ही क्वेश्चन 2018, 2020 हर बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये सेकेंड टर्म है, this is A, this is B and this is C। तो हम क्या करेंगे, two B is equal to A plus C, मतलब टू टाइम्स लॉग टू की पावर एक्स माइनस वन, ठीक है, base ten, two B is equal to A, यानी कि log of two base ten plus C log of two x, two की power x plus three base ten. तो two B is equal to A plus C कर दिया, स्टार हैशटैग जे। ठीक है, तो क्या कर सकते हैं हम, लॉग के लिए प्रॉपर्टी लगाओ भाई, ये टू है, पावर बना दो। ठीक है, और क्या कर सकते हो, log x plus log y है, समझना बड़े ध्यान से, लॉग टू की पावर x माइनस वन की पावर टू बेस टेन हो गया। यहां पे log x plus log y है तो log x into y कर दो, तो log टू इंटू यहाँ पे टू की पावर x प्लस थ्री और बेस क्या है, टेन है। ये सारी फॉर्मूला तो सिंपल वाली है, ठीक है। तो क्या मैं दोनों साइड लॉग लॉग कैंसिल कर सकता हूँ? हाँ कैंसिल कर सकता हूँ, क्योंकि दोनों साइड लॉग है, बेस टेन है। तो आपको मिला क्या, देखिए टू की पावर x माइनस वन का whole square is equal to two into two की पावर x प्लस थ्री। इसको सिंप्लीफाई कर दो, कुछ आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें फाइंड क्या करना है, वैल्यू ऑफ एक्स। तो मैंने यही बताया था, क्या बताया था, तीनों टर्म जब AP के अंदर होंगी तो कुछ आपको फाइंड करना है। कुछ यहाँ पे क्या फाइंड करेंगे हम, एक्स फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ कुछ लॉग कैंसिल हो गया, एक्स की टर्म्स में आ रही हैं वैल्यूज। तो यहाँ पे a square a minus b whole square की फॉर्मूला लगा दो, तो टू की पावर एक्स पावर टू माइनस में टू इंटू टू की पावर एक्स माइनस माइनस ये प्लस वन होगा, ठीक है। यहाँ पे टू इंटू टू की पावर एक्स प्लस में सिक्स, तो इसको सिंप्लीफाई कर दो, क्या मिलेगा, टू की पावर एक्स की पावर टू माइनस में ये हो जाएगा फोर इंटू टू की power x, one minus six is minus five is equal to zero हो गया। तो यहाँ पे क्या कर सकते हो, क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं दिख रहा, इसको टी मान लो, t square minus four t minus five, तो यहाँ पे तो स्प्लिटिंग टर्म कर दो, ठीक है, स्प्लिट टर्म करो यानी फाइव वन जा फाइव हो जाएगा, यानी आपको मिलेंगे दो फैक्टर्स, टू की पावर x माइनस फाइव और टू की power x plus one is equal to zero हो गया। लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे तो x की वैल्यू चाहिए। अब सोचो जरा, टू की power x is equal to five हो सकता है या फिर टू की power x is equal to minus one हो सकता है। ये ऑप्शन तो कैंसिल है भाई, ये वाला ऑप्शन तो कैंसिल है। राइट कौन सा है हमारा, यही ऑप्शन राइट है। क्यों भाई ऐसे, देखो आप x की वैल्यू कुछ भी ले लो, किसी भी नंबर की, आप पॉजिटिव पावर करो नेगेटिव पावर करो, कुछ भी ले लो, आपको कुछ भी, भी नेगेटिव नहीं मिल सकता। मान लो माइनस वन पावर है तो वन बाई टू हो गया, टू की power minus one by two तो वन बाई टू हो गया, या फिर रूट टू हो गया, कुछ भी आप पुट करो, माइनस वन पुट करो तो one upon two that is zero point five. तो आपको कभी भी नेगेटिव तो नहीं मिलेगा। तो ये वाली बात सही है, टू की power x is equal to five, तो x की वैल्यू क्या होगी इस तरह से, वो क्या है यहाँ पे टू की पावर x यानी ए की पावर x उस साइड चला गया तो लॉग बन जाएगा, यानी x is equal to log five base two. So this is your final answer. तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मेंस में पूछे गए हैं, काफ़ी सालों में हर बार पूछे गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर थ्री है यहाँ पे, A N be the nth term of an AP. भाई बोला है nth टर्म है AP की ए एन, ठीक है। ए सेवन की वैल्यू गिवन है फिफ्टीन, तो लिख लेते हैं यहाँ पे A seven is equal to fifteen given है। तो आपको फाइंड करना है कॉमन डिफरेंस, ऐसा कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है जिससे A two, A seven और ए ट्वेल्व तीनों मल्टीप्लिकेशन में है, उसकी वैल्यू आ जाए, ग्रेटेस्ट आ जाए, क्या आ जाए, ग्रेटेस्ट आ जाए। तो जो भी गिवन है लिख लेते हैं सबसे पहले A two into A seven into A twelve. तो और कुछ भी मेरे पास है नहीं, मेरे पास यहाँ पे मुझे फाइंड करना है कॉमन डिफरेंस। तो इसको क्या मैं a प्लस डी लिख सकता हूँ ए टू को? हाँ लिख सकते हैं। ए सेवन की तो वैल्यू है 15 और ए ट्वेल्व को a प्लस इलेवन डी हम लिख सकते हैं। तो मैंने बताया हुआ है अगर आप a और d फाइंड कर ले, AP की जब भी बात चल रही हो a और d फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। A कैसे फाइंड करें, ठीक है, d तो फाइंड करना ही है, a कैसे फाइंड करेंगे समझो। ए सेवन को मैं a प्लस सिक्स डी लिख सकता हूँ, हाँ लिख सकते हैं। तो क्या मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ क्या, a की वैल्यू हो गई 15 माइनस सिक्स डी, तो इस a को अगर मैं इसमें पुट कर दूं तो हम रिजल्ट तक जा सकते हैं, ठीक है। तो a की जगह पे 15 माइनस सिक्स डी करें, 15 माइनस सिक्स डी प्लस डी हो गया माइनस का five D, this is also 15। यहाँ पे a is 15 माइनस सिक्स डी लेकिन प्लस में 11 है तो 15 प्लस फाइव डी मिल गया। तो देखिए ये मल्टीप्लीकेशन कर दो, 15 प्लस 5, 15 माइनस 5, तो 225 माइनस ट्वेंटी फाइव डी स्क्वायर आ गया, मल्टीप्लीकेशन में 15 बच गया। हमें फाइंड करना है डी कॉमन डिफरेंस, कैसे फाइंड करें इसको, थोड़ा और इस तरह से यहाँ से 25 कॉमन निकाल लूँ, ठीक है, तो यहाँ पे बचेगा 9 minus D square into three seventy five, multiplication कर दोगे तो ये आ जाएगा। लेकिन अभी भी डी चाहिए हमें, अगर मुझे इसकी वैल्यू गिवन होती तो मैं डी फाइंड कर सकता, लेकिन क्या बोला है, ग्रेटेस्ट वैल्यू बननी चाहिए भाई। ये ग्रेटेस्ट कब बनेगी, सोचो डी मैं कोई भी नंबर ले रहा हूँ 1 2 3 एनीथिंग, ठीक है, उसका स्क्वायर करूंगा, ठीक है, तो एक नंबर आएगा जिसको मैं 9 में से माइनस करूंगा तो वैल्यू जो होगी वो कम हो जाएगी। मान लो 1 ले रहा हूं, ठीक है, तो 9 माइनस 1 एट इंटू समथिंग, तो एक वैल्यू आई लेकिन कम वैल्यू आई। अगर मैं नेगेटिव वैल्यू ले रहा हूं, ठीक है, तो भी क्या होगा, एक पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा जिससे 9 में से मुझे माइनस करेंगे तो हर बार वैल्यू कम मिलेगी। लेकिन अगर मैं d की वैल्यू 0 ले लूं, 0 ले लूं अगर, तो क्या होगा, 9 माइनस 0 तो हमें 9 ही मिलेगा। सो d अगर 0 है तो क्या होगा, ए सेवन और क्या है ए टू और ए ट्वेल्व, इन सब की वैल्यू जो है वो ग्रेटेस्ट हो जाएगी। ये मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा, ग्रेटेस्ट, जब आप d की वैल्यू 0 लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर 4 है यहाँ पे, if A one A two A three and so on is A P, क्या है, एक Arithmetic Progression है, बोला है ए आई ग्रेटर देन 0 तो इसकी वैल्यू फाइंड करो। भाई ये देख के तो थोड़ा बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, एक्चुअली ये आईआईटी में पूछा गया एक क्वेश्चन है 1980 या 1992 का पुराना क्वेश्चन है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। देखो आप बोलोगे सम तो हमें अब तक सीखा ही नहीं है, कैसे करेंगे? सम नहीं करना है। यहाँ पे आपको नंबर्स दिख रहे हैं, नंबर नहीं, क्या दिख रहा है आपको? Root A one plus root A two. इस पे गौर कीजिए, जब भी इस टाइप का हो one upon root two plus root three, क्या करते हैं हम? रैशनलाइज करते हैं, तो इसको भी रैशनलाइज करेंगे हम। तो वन अपॉन में root A two minus root A one करेंगे और यहाँ पे भी क्या करेंगे? Root A two minus root A one. अब आप सोचेंगे A one plus A two है तो आपने A one minus A two क्यों नहीं लिया रूट के अंदर, क्यों A two minus A one लिया, अभी पता चलेगा। सिमिलरली यहाँ पे भी आप कर सकते हो one upon root A two plus root A three है तो हम करेंगे यहाँ पे multiply with root A three minus root A two upon में root A three minus root A two and so on. अब देखिए होगा क्या, A one plus A two है रूट के अंदर, ठीक है, रूट ए टू माइनस यानी A minus B A plus B बना रहा है, तो आपको मिलेगा क्या, A two minus A one मिलेगा और ऊपर root A two minus root A one plus में again root A three minus root A two, और यहाँ पे देखिए A plus B A minus B आपको दे देगा A three minus A two and so on. अब क्या बोला गया है, ये एक AP है, A one A two A three सब अगर AP है तो दो कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस आपको क्या देगा, डी दे देगा। तो ये सारी जो वैल्यूज बनेंगी नीचे डिनोमिनेटर में वो सब की सब आपको एक डी दे देंगी। एलसीएम हो गया, सबकी वैल्यूज डी हो गई। अब देखो बचा क्या आपके पास, root A two minus root A one, ठीक है, root A three minus root A two, और कहाँ तक जाना है आपको, देखिए लास्ट टर्म है आपके पास, मैंने लिखी नहीं है लेकिन लास्ट टर्म है, इन्फिनिटी नहीं है ये, ठीक है। तो क्या बनेगा आपके पास लास्ट में, root A N minus and so on, root A N minus में root A N minus one बन गया। लेकिन अगर मैं गौर करूं यहाँ पे देखिए तो क्या कैंसिल हो रहा है, ए टू, ये ए टू कैंसिल हो गया, ए थ्री भी चला जाएगा, सब चला जाएगा, यहाँ पे आपको ये ए एन भी चला जाएगा, ए एन माइनस वन, तो बचा आपके पास सिर्फ और सिर्फ root A N minus root A one upon का डी बच गया। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, अगर मैं यहाँ पे और क्या करूँ, रैशनलाइज करना चाहूँ तो क्या करेंगे, root A N minus root A one को मल्टीप्लाई कर दो आप root A N plus root A one के साथ, अपॉन में क्या होगा, root A N plus root A one और वन अपॉन डी तो था ही आपके पास। तो देखिए क्या हो गया, ए एन माइनस क्या मिला आपको, A N one upon D A N minus A one मिल गया अपॉन में root of A N plus A one. इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसको भी और थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो, ए एन के लिए फॉर्मूला रख लो तो और सिंप्लीफाई कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर 5 है यहाँ पे और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, स्टार लगा के रखा है, इसका मतलब क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं यहाँ से। क्या है क्वेश्चन देखते हैं। The number of common terms of two APs, मतलब आपको दो AP अलग-अलग दे दी गई होंगी और बोला होगा number of common terms find करो। ये क्वेश्चन, जी हाँ, जेईई लेवल का, जेईई का ही क्वेश्चन बोल सकते हो आप इसको। क्यों? क्योंकि ये हर बार पूछा गया है, 2016 में पूछा है, 2020 में पूछा है, 2022 में पूछा है, एडवांस 2018 में ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, जब भी हम पीवाईक्यूज करेंगे तब और भी इस टाइप के क्वेश्चन करने वाले हैं। इसको सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले जो फर्स्ट AP है वो लिख लो, AP वन मान लेते हैं। ठीक है, क्या है आपके पास, 17, 21, 25 एंड सो ऑन, कहाँ तक, 417। ठीक है, दूसरी AP भी गिवन है आपको, क्या है AP two, 16, 21, 16, 21, 26 एंड 466। तो दो AP जो है वो लिख ली। हमें क्या फाइंड करना है, नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स। तो कॉमन टर्म्स लिखते हैं दोनों में कौन सी कौन सी है, कॉमन टर्म्स क्या होगी, देखिए ऑब्जर्वेशन से ही फर्स्ट टर्म तो पता चल जाएगी। देखो क्या है, 21, 21 दोनों में कॉमन है, सो फर्स्ट टर्म क्या हो गई, कॉमन टर्म के लिए 21 हो गई। आगे कैसे फाइंड करें, यहां पे देखिए इसका d कॉमन डिफरेंस क्या होगा, d1 मान लेते हैं, इसका कॉमन डिफरेंस d2 मान लेते हैं। ठीक है, तो इसका कॉमन डिफरेंस क्या है, 21 माइनस 17, 4, 4, तो क्या है d1 is 4। यहां पे क्या हो रहा है, 5 है, जी हाँ बिल्कुल, d2 क्या है हमारे पास, 5 है। तो आप सेकेंड टर्म इसकी कैसे फाइंड करेंगे, 25 के बाद और टर्म लिखें, थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स जो भी टर्म आई, फिर यहाँ पे भी बहुत सारी टर्म्स लिखे, फिर कॉमन करें, नहीं, ये तो लेंदी मेथड है। तो इसके लिए रूल है आपके पास, क्या रूल है, डी, इसका ये जो कॉमन टर्म्स बनेंगी वो भी एक AP बनाएंगी। क्या बनाएंगी, एक AP बनाएंगी, जिसका आपको कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है। वो कॉमन डिफरेंस डी कैसे मिलेगा, LCM of D one D two कर दोगे तो आपको मिल जाएगा। मतलब डी की वैल्यू क्या होगी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। ठीक है, क्या हो गया कॉमन डिफरेंस नई AP का, जो कॉमन टर्म से बनेगी वो भी एक AP बनेगी जिसका डिफरेंस इस तरह से होगा। ठीक है, तो क्या है आपके पास कॉमन डिफरेंस 20, तो सेकेंड टर्म आ गई 41।
थर्ड टर्म आ गई 61 एंड सो ऑन। कहाँ तक, मान लीजिए मैं जा रहा हूँ एनथ टर्म टी एन या फिर ए एन, कुछ भी मान सकते हो, लेकिन आपको फाइंड क्या करना है, नंबर ऑफ टर्म्स कहाँ तक जाएंगे हमें तो नहीं पता। आप चेक कर सकते हो इन दोनों में कौन सी टर्म मैक्सिमम कॉमन हो सकती है। 466 पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम 417 है, उसके बाद कोई टर्म है ही नहीं। तो आपके पास मैक्सिमम ये जो टर्म होगी टी एन, टी एन की जो वैल्यू है लेस देन और इक्वल टू 417 होने वाली है। हाँ बात सही है, लेकिन मुझे तो एन फाइंड करना है, तो एनथ टर्म की फॉर्मूला पुट कर दो। ए प्लस ए क्या है 21 plus n minus one, n minus one into common difference 20 less than और इक्वल टू 417 होना चाहिए। ठीक है, तो आप जैसे ही इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, n minus one less than और इक्वल टू 417 माइनस 21 अपॉन में 20, अपॉन में 20 आ गया। तो इसको सिंप्लीफाई कर दूं तो n की कुछ ना कुछ वैल्यू मिल जाएगी हमें। अब समझो यहाँ पे क्या समझना है, मुझे तो n ही फाइंड करना है। तो आप इसको जैसे ही सिंप्लीफाई करोगे तो n माइनस वन जो होगा, देखिए कर दो सिंप्लीफाई, 20 है यहाँ पे डिवाइड करोगे 396 आएगा, डिवाइड बाय 20 तो आपको मिलेगा 19 पॉइंट समथिंग, 19 पॉइंट समथिंग कुछ वैल्यू आएगी। ठीक है, माइनस वन वहां लेके जाओ तो n लेस देन और इक्वल टू 20 पॉइंट समथिंग, 20 पॉइंट समथिंग। लेकिन याद कर लो हमेशा n कैसा होता है, n belongs to natural number होता है, क्योंकि हम क्या बोलते हैं first term, second term, hundred term. कभी ऐसा बोला 5.2 टर्म नहीं, तो आपकी n की जो वैल्यू होगी वो हमेशा 20 पॉइंट जो भी है उससे कम होगी, यानी कोई इंटीजर वैल्यू होगी 20 पॉइंट समथिंग, मान लो 20.5 है, उससे कम इंटीजर वैल्यू क्या है 20 है, तो n की वैल्यू क्या होगी 20 हो गई। तो नंबर ऑफ, जी हाँ, नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स यहाँ पे कितनी होने वाली है, 20 होने वाली है। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप कि आज जो हमने क्वेश्चंस किए, टॉपिक्स समझे अलग अलग, वो सब कुछ आपको समझ में आ गए होंगे। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में जहां पे हम और नए topics कॉन्सेप्ट एड ऑन में लेके आएंगे। तब तक जुड़े रहिए LearnoHub के साथ, क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।